अठाइस के फेर में इंडिया एंडिये ने सुलजा लिया पहले से ही टिकट पंटवारे को लेकर बुल्जन थी क्या अखिलेश ने और फंसा दिया सवाल है कि जब अपनी ही पार्टी में खींचतान है तो अखिलेश यागव को सीट कहां से देंगे एक पुरानी कहावत है कि गावं बसानी यो लोटेरे पहले आ गए इसी आलत में दोनों पार्टीओं में दोनों दुलों में चल रहा है चुकि सत्ता की लाल सा सबको है तो जाहिर तो जब सत्ता की लाल सा रहेगी तो खीचतान होना तो सवाविख है NDA में 260 सीटों पर सहमती होने की खबरे आ रही है अमिद शाह के साथ हुई बैठक में NDA ने 260 सीटों का फॉर्मूला फाइनल कर लिया है इसके मताबिक 260 में से BJP 142, शिवसेना शिंदेगुट 66 और NCP अजित पवार के हिस्से में 52 सीटे आई है बची हुई 28 सीटों पर आने वाले दो दिनों में अंतिम फैसला लिया जाएगा जिसके बाद फुल सीटों में से BJP 150 प्लस, शिवसेना शिंदेगुट 70 प्लस और NCP अजित पवार को 60 प्लस सीटे मिल सकती है लेकिन खबर है कि एकनाथ शिंदे 100 सीटों पर लड़ना चाहते हैं महायूती यानि कि सत्ता पक्ष जो है उनमें तीन पार्टी हैं जहां उनमें भी काफी खीचा तानी है एकनाथ शिंदे शायद 100 के आसपास सीटे मांग चाहते हैं और इसलिए शायद उनके यहां भी सीटों का पटवारा रुका हुआ है भाजपा चाहती है कि 1500 से आगे यानि कि 160 के आसपास जगह उनको मिलनी चाहिए विदान साभा में इसलिए उनकी कोशिश है कि एकनाथ शिंदे शायद 70 पर मांग जाए और अजीत पवार राष्टवधी कॉंग्रिस के लिए एक 40 या 45 या 50 सीटे लेकर शान्त हो जाए और कुछ सीटों का पटवारा जो इस सरकार का समर्थन करते हैं उनको दी जाए यह छोटी बटी पार्टिया होती है उनको दी जाए भासी हुई 28 सीटों में से ज्यादातर सीटे मुंबई, मराठवारा और पश्चिम महराष्ट की हैं मुंबई में मुक्यमंदर एकना शिंदे की शिवसेना 17 सीटों पर दावा कर रही है वही बीजेपी उन्हें 15 सीट देने पर राजी है बीजेपी मुंबई में खुद 17 सीटों पर दावा कर रही है वही आजीद पवार की राष्टरबादी कॉंग्रेस पार्टी 4 सीटों पर दावा कर रही है इंडिया गठबंधन में भी 28 सीटों पर पेच मसा है यहां 260 सीटों पर सहमती की बातें सामने आ रही है जगड़े वाली जो 28 सीटे हैं उनमें दक्षिन नागपुर, श्रीगोंगा, पारोला, हिंगोरानी, मिरच, शेडी, राम्टे, सिंध्वट राजा, दर्यापुर, गेवराई, वुद्गी, तुमस, कोलाबा, भाईखला और वर्सोवा है जगड़ा असलवाद, दो जगों को लेकार है, एक मुंबई की सीटर को लेकार है शूत्र बताते हैं कि 28 में से ज़्यादा तर सीटें कॉंग्रेस के खाते में जा सकती हैं जो मीटिंग ले रहे हैं उनका ये कहना है कि हमारा समझोता दोसों के आगे चला गया है मैं सिर्फ 28 सीटों पर हमारा जगड़ा कायम है यानि कि विवाद कायम है यानि बटवारा होने पर कॉंग्रेस के खाते में 100 से ज़्यादा शिव सेना उद्धव ठाकड़े गुट को 90 प्लस और NCP शरत पवाद की पाठी को 80 प्लस सीटें मिल सकती हैं अखिलेश यादव ने कहा है कि पहले उनके दो विधायक जीत चुके हैं ऐसे मैं समाजवादी पाटी को 12 सीटें चाहिए अखिलेश की डिमांड पर इंडिया गठबंधन क्या करता है ये देखना होगा फिल्हाल खबर है कि सोमवाद या मंगलवाद को इंडिया और इंडिये गठबंधन 28 सीटों पर अंतिम समाधान निकाल लेंगे